बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास नाइन्थ। चैप्टर सेवन में हम सेल्स को डिस्कस कर रहे थे, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स को, जिसमें electrolytic और गैल्वेनिक को डिटेल में देख चुके हैं हम, उसकी कंस्ट्रक्शन को और उसकी वर्किंग को। आज हम electrolytic और galvanic cell का डिफरेंस देखेंगे और उनको कंपेयर करेंगे। और इसके अलावा Downs cell जो कि electrolytic cell की ही एक एग्जांपल है। ये आपकी बुक पे डिफरेंस दिया गया electrolytic और galvanic cell का। ये आपको डायग्राम नज़र आ रही है electrolytic cell की और ये है galvanic cell की। इसके लिहाज से देखते जाते हैं क्या क्या डिफरेंस है। पहली जो पॉइंट है आपके पास उस, उसके ऊपर आपने हेडिंग कर लेनी है सेल्स की। तो जो electrolytic cell है उसमें आपको डायग्राम में भी एक ही सेल नज़र आ रहा है, जबकि गैल्वेनिक में आपको दो सेल्स नज़र आ रहे हैं। ठीक है, तो electrolytic cell में एक कंप्लीट सेल होता है, जबकि galvanic cell में टू हाफ सेल्स होते हैं। एक सेल में एनोड होता है और एक सेल में कैथोड होता है। Electrolytic cell में सेल्स कनेक्ट होते हैं बैटरी के साथ, जबकि galvanic cell में जो सेल्स हैं वो सॉल्ट ब्रिज के साथ कनेक्टेड हैं। और अगर बात आए इलेक्ट्रोड्स किसके साथ कनेक्टेड हैं, तो इलेक्ट्रोड्स जो हैं वो वायर्स के साथ कनेक्टेड हैं। ठीक है, एक्सटर्नल वायर के साथ, जिसके साथ बैटरी अटैच नहीं है। सेकेंड पॉइंट पे आपने हेडिंग कर लेनी है जी इलेक्ट्रोड्स की। तो इलेक्ट्रोड्स जो हैं उनमें जो electrolytic cell है उसमें एनोड जो है वो पॉजिटिव है, जबकि कैथोड नेगेटिव है। मीनवाइल जो galvanic cell है उसमें एनोड जो है वो नेगेटिव है, जबकि कैथोड पॉजिटिव है, यानी ऑपोजिट है electrolytic cell से। आप डायग्राम में भी देख सकते हो अपनी बुक्स में, यहाँ पर भी जो आपको नज़र आ रही है उसमें भी एनोड के साथ पॉजिटिव लिखा हुआ है electrolytic cell में, जबकि एनोड के साथ नेगेटिव लिखा हुआ है galvanic cell में। उसके बाद है जी एनर्जी कन्वर्जन की अगर हम बात करें तो हमें पता है जी electrolytic cell में चूँकि हम बैटरी दे रहे हैं, हम उसको एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, तो वहाँ पर इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होगी इंटू केमिकल एनर्जी। ठीक है, और जो हमारे पास galvanic cell है उसमें हम कोई बैटरी प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, कोई इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, वहाँ पर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो रहा है जिसके नतीजे में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है। तो हम ये कहेंगे कि जो galvanic cell है उसमें केमिकल एनर्जी कन्वर्ट हो रही है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। लास्ट पॉइंट है हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट का। तो अगर हम करंट की बात करें तो electrolytic cell में करंट प्रोवाइड करते हैं, जबकि galvanic cell में करंट प्रोड्यूस होता है। Electrolytic cell में करंट प्रोवाइड करते हैं जिसकी वजह से नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होता है, जबकि galvanic cell में करंट जनरेट होता है as a result of spontaneous chemical reaction. ठीक है, तो ये हो गया difference between electrolytic and galvanic cell जो कि आपकी बुक पे दिया हुआ है। बाकी सारी बातें तो समझ में आती हैं, बट यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है माइंड में कि electrolytic cell में तो एनोड पॉजिटिव है तो गैल्वेनिक में नेगेटिव क्यों है? इसी तरह से कैथोड जो है वो electrolytic में नेगेटिव है लेकिन गैल्वेनिक में पॉजिटिव है, तो इसका क्या रीज़न है? ठीक है, इसको देख लेते हैं इसका क्या रीज़न है।
Before going to our question, पहले हम इस चीज़ को डिफ़ाइन करेंगे कि कैथोड और एनोड की जो चार्ज है वो उनकी डेफिनेशन है या उनकी कोई और डेफिनेशन है। ठीक है, तो एनोड और कैथोड को हमने डिफ़ाइन किस तरह से करना है, अपने इलेक्ट्रोड्स को डेफिनेशन हमने किस तरह से करनी है। तो ये डेफिनेशन इनके चार्ज की बेस पे नहीं है कि जो भी इलेक्ट्रोड पॉजिटिव होगा वो एनोड है या जो इलेक्ट्रोड नेगेटिव होगा वो कैथोड है, ऐसा नहीं है, क्योंकि अभी हमने देख लिया कि इससे ऑपोजिट भी हो सकता है। ठीक, तो एनोड और कैथोड की डेफिनेशन हम इस बेस पे करते हैं कि उन पर कौन सा केमिकल रिएक्शन हो रहा है। ठीक है, केमिकल रिएक्शन जो है वो हमें पता है एनोड पे ऑक्सीडेशन होती है, कैथोड पे रिडक्शन होती है। एनोड पे ऑक्सीडेशन, कैथोड पे रिडक्शन दोनों केसेस में है, गैल्वेनिक में भी और electrolytic में भी। तो ये जो है ये कॉमन चीज़ है एनोड और कैथोड में, जो कि दोनों सेल्स में हो रही है कि एनोड पे ऑक्सीडेशन होनी है, कैथोड पे रिडक्शन होनी है। तो ये जो चीज़ है ये दोनों में सेम है, फ़र्क क्या है, चार्जेस का। ठीक है, तो अगर हम इसको इस तरह से डिफाइन करें कि एनोड जो है वो पॉजिटिव है और कैथोड नेगेटिव है तो ये गलत होगा। ठीक है, और सही क्या है कि एनोड जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। इस तरह से कैथोड जो है वो नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। ठीक है, लेकिन एक चीज़ जो कॉमन है वो ये है कि एनोड पे ऑक्सीडेशन होनी है, कैथोड पे रिडक्शन होनी है। ठीक है, अब हम इसकी रीज़न देख लेते हैं। आपको पैरामीटर समझ आ गया कि हमने किस बेस पे कैथोड और एनोड पर, एनोड को जो है वो डिफाइन करना है। वो पैरामीटर उनका चार्ज नहीं है, because charge उन पे कोई भी हो सकता है। वो पैरामीटर वो केमिकल रिएक्शन है जो उनमें हो रहा है। ठीक हो गया। पहले हम बात कर लेते हैं electrolytic cell में एनोड पॉजिटिव और कैथोड नेगेटिव क्यों है। ये है जी आपकी बुक की डायग्राम, जिसमें एनोड बैटरी के साथ कनेक्टेड और दूसरी तरफ से कैथोड बैटरी के साथ कनेक्टेड है। अगर आपको याद हो तो उनमें electrolytic cell में जो डेफिनेशन पढ़ी थी एनोड और कैथोड की, वो ये कहती है कि वो इलेक्ट्रोड जो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ अटैच है वो एनोड है, और वो इलेक्ट्रोड जो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ अटैच है वो कैथोड है। ये हमने डेफिनेशन पढ़ी थी electrolytic cell में। ठीक है, तो electrolytic cell में चूंकि बैटरी है, बैटरी पोटेंशियल प्रोवाइड कर रही है, बैटरी जिस इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव पोटेंशियल प्रोवाइड कर रही है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। यानी बैटरी जो है वो एनोड जो हमारा इलेक्ट्रोड है उसको पॉजिटिव पोटेंशियल प्रोवाइड कर रही है, इसलिए एनोड पॉजिटिव है। और हमारी जो बैटरी है वो नेगेटिव पोटेंशियल प्रोवाइड कर रही है कैथोड को, इसलिए हमारा कैथोड क्या है, नेगेटिव है। ठीक हो गया। तो जो electrolytic cell है उसमें एनोड पॉजिटिव और कैथोड नेगेटिव क्यों है, क्योंकि उसमें बैटरी पॉजिटिव और नेगेटिव वोल्टेज प्रोवाइड कर रही है। लेकिन जो गैल्वेनिक है उसमें तो बैटरी नहीं होती, उसमें हमारे इलेक्ट्रोड्स के साथ बैटरी कनेक्टेड नहीं होती क्योंकि उसमें स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होना है। तो चूँकि उनको कोई पॉजिटिव और नेगेटिव पोटेंशियल प्रोवाइड नहीं कर रहा, इसलिए हम इनको इस तरह से डिफाइन नहीं कर सकते कि वो इलेक्ट्रोड जो पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच है वो एनोड है, जो नेगेटिव से अटैच है वो कैथोड है। ये सिर्फ electrolytic के केस में होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर बैटरी है, यहाँ पर बैटरी नहीं है इलेक्ट्रोड्स के साथ, यहाँ पर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, इसलिए यहाँ पर एनोड और कैथोड को हम किस तरह से डिफाइन करेंगे? रिएक्शंस की बेस पे। रिएक्शंस कौन-कौन से हो रहे हैं जी? अगर हम एनोड की बात करें तो galvanic cell में एनोड पे होती है ऑक्सीडेशन। जिंक मेटल जो है वो उसकी इलेक्ट्रॉन को, अ, लूज़ करने की एबिलिटी ज़्यादा है तो वो अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज़ कर देती है क्योंकि उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा होता है। इलेक्ट्रॉन को लूज़ करने के बाद जी एन प्लस टू बन गया और साथ में टू इलेक्ट्रॉन रिलीज़ हो गए। एनोड पे चूँकि इलेक्ट्रॉन्स रिलीज़ हो रहे हैं तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये एनोड पे अकोमुलेट हो जाएंगे। इन इलेक्ट्रॉन्स के अकोमुलेट होने की वजह से एनोड नेगेटिव हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन्स चूँकि नेगेटिवली चार्ज हैं तो वो उस इलेक्ट्रोड पे अकोमुलेट होंगे और वो एनोड जो है वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। अब उसको हम एनोड क्यों कह रहे हैं? क्योंकि वहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रही है, लेकिन चार्ज उस पर नेगेटिव क्यों है? क्योंकि वहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स अकोमुलेट हो रहे हैं। ठीक हो गया। इसी तरह से यहाँ पर हो रहा है जी कैथोड पे रिडक्शन। रिडक्शन होने की वजह से इलेक्ट्रॉन्स गेन हो रहे हैं, जिसकी वजह से नेगेटिव क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या आ जाएगा, कैथोड पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। लेकिन उसको हम कैथोड क्यों कह रहे हैं? क्योंकि वहाँ पर रिडक्शन हो रही है। ठीक है, तो एनोड और कैथोड को हम डिफाइन इस तरह से करेंगे कि वहाँ पर ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो रही है, लेकिन उन पर चार्ज जो है वो डिफरेंट केमिकल रिएक्शन की बेस पे आएगा कि उस केमिकल रिएक्शन के नतीजे में हो क्या रहा है असल में वहाँ पर। ठीक है, ओवरऑल रिएक्शन में ये होगा कि जिंक जो है वो चेंज हो जाएगा इंटू जी एन प्लस टू और कॉपर जो है वो चेंज हो जाएगा इंटू सी यू। ठीक है, इस चेंजिंग के, अ, नतीजे में क्या होगा कि यहाँ पर, अ, जिंक का, अ, आयन बन जाएगा और कॉपर जो है वो डिपॉजिट हो जाएगा। ठीक है, तो आपको अब अंदाज़ा हो गया होगा कि गैल्वेनिक में ये ऑपोजिट क्यों है। एनोड पे चूँकि इलेक्ट्रॉन रिलीज़ हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, तो उस वजह से इलेक्ट्रॉन अकोमुलेट हो जाएंगे, वो नेगेटिव हो जाएगा। कैथोड पे इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉन कम हो रहे हैं, नेगेटिव कम हो रहा है, तो वो पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है, लेकिन अगर हमारा नेगेटिव और पॉजिटिव हो गया, लाइक अगर एक साइड पर नेगेटिव ज़्यादा हो गया, एक साइड पर पॉजिटिव ज़्यादा हो गया, तो ओवरऑल इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विलिब्रियम अचीव नहीं होगा। इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विलिब्रियम जब, जब तक अचीव नहीं होगा तब तक हमारा सेल एग्जिस्ट नहीं कर सकता, यानी हमारा सेल जो है वो बस्ट कर जाएगा, वो काम करना बंद कर देगा अगर उसमें किसी एक जगह पर चार्ज की अकोमुलेशन ज़्यादा हो जाएगी। तो इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए फिर क्या होगा, न्यूट्रलाइज करने के लिए ये होगा कि हमारे पास सॉल्ट जो ब्रिज है उसके अंदर प्रेजेंट होता है के सी एल, जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है उसकी हम एग्जांपल ले रहे हैं जी के सी एल की। तो होगा ये कि जो एनोड पे Z N two, Z N plus two बना है उसको न्यूट्रल करने के लिए वहाँ से आएगी जी टू सी एल नेगेटिव। तो टू सी एल नेगेटिव जो है वो जी एन प्लस टू को न्यूट्रलाइज कर देगा। एक solution neutral, left half cell neutral हो गया। अगर हम राइट हाफ सेल की बात करें तो वहाँ पर जी एन, जो सी यू प्लस टू है वो चेंज हो रहा है इंटू सी यू, यानी वहाँ पर प्लस टू कम हो रहा है। तो उस प्लस टू को कंपनसेट करने के लिए वहाँ पर आ जाएगा जी टू के प्लस, यानी के सी एल का टू के प्लस आ जाएगा राइट हाफ सेल में और टू सी एल नेगेटिव चला जाएगा लेफ्ट हाफ सेल में। तो इस तरह से जो सॉल्ट ब्रिज है उसकी वजह से हमारे जो दोनों सोल्यूशंस हैं वो न्यूट्रल हो जाएंगे और जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ट्रैवल करेंगे थ्रू दी एक्सटर्नल वायर। ठीक है जी, तो रिएक्शंस के नतीजे में चार्ज आएंगे दोनों इलेक्ट्रोड्स पे और फिर ये प्रोसेस जो है वो कंटिन्यू रहेगा, चार्ज आता जाएगा, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होते जाएंगे और सोल्यूशन न्यूट्रल होता जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से galvanic cell जो है वो काम करता है। तो ये जो क्वेश्चन था एनोड पे नेगेटिव और पॉजिटिव वाला और कैथोड पे पॉजिटिव और नेगेटिव वाला, ये आपकी बुक में टेस्ट योरसेल्फ में दिया हुआ है। आंसर इसका मैं आप लोगों को लिखवा भी दूंगी बाद में, फ़िलहाल आप लोगों ने इसको अच्छे से समझ लेना है। ठीक है, I hope आप, आप, आप लोगों को जो है ना वो अब क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं जी टुवर्ड्स Downs cell, जो कि एग्जांपल है electrolytic cell की। इसमें क्या होता है जी, इसमें हम बनाते हैं जी सोडियम मेटल। सोडियम मेटल को तैयार करने का ये एक तरीका है ऑन इंडस्ट्रियल लेवल। इंडस्ट्री में अगर सोडियम मेटल चाहिए तो उसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हम Downs cell जो है उसका प्लांट लगाएंगे वहाँ पे। ठीक है जी, तो बनाना किससे है सोडियम मेटल को, फ्रॉम फ्यूज्ड एन ए सी एल। ठीक है जी, फ्यूज्ड एन ए सी एल का मतलब क्या है कि एन ए सी एल जो सॉलिड फॉर्म में था हमने उसको मेल्ट कर लिया है, उसका सोल्यूशन नहीं बनाना, एक्वस सोल्यूशन नहीं बनाना। ठीक है, वाटर के साथ सोल्यूशन बनाएंगे तो रिएक्शन बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाएंगे, जो कि आगे हम नेल्सन सेल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर मेंशन हुआ हुआ है फ्यूज्ड एन ए सी एल, जिसका मतलब ये है कि हमने सिर्फ और सिर्फ एन ए सी एल को मेल्ट करना है, उसको, उसका सोल्यूशन नहीं बनाना वाटर के साथ या किसी भी और सॉल्वेंट के साथ। अच्छा जी, molten sodium metal is obtained by the electrolysis of fused NaCl in the Downs cell. चूंकि इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रोसेस है तो ये इस चीज़ की इंडिकेशन है कि किसकी एग्जांपल है, electrolytic cell की। कंस्ट्रक्शन इसकी किस तरह से है जी, इसके पास एक सर्कुलर फर्नेस है, जैसे वो भट्टी होती है उस तरह से, और सेंटर में एक लार्ज ब्लॉक है ग्रेफाइट का। Graphite is one of the allotrope of carbon. तो आपको यहाँ से एमसीक्यू बन सकता है कि Downs cell में एनोड किस चीज़ का बना हुआ है। तो Downs cell में एनोड जो है वो ग्रेफाइट का बना हुआ है। समटाइम्स वो एमसीक्यू में ऑप्शन जो है वो ग्रेफाइट की जगह कार्बन डाल देता है, तो कार्बन या ग्रेफाइट एक ही बात है। ठीक है, आपके पास कोई भी ऑप्शन हो, ग्रेफाइट हो कार्बन हो, दोनों ठीक है। ओके, और जो कैथोड है वो किसका बना हुआ है, आयरन का। ये भी एमसीक्यू आ जाता होता है। ठीक है, तो जो हमारे पास Downs cell है उसमें एनोड कार्बन का है या ग्रेफाइट का है, और जो कैथोड है वो आयरन का बना हुआ है। ये आपके पास डायग्राम सामने शो हो रही है, इसके सारे सारे पार्ट्स को हम साथ साथ डिस्कस करेंगे जब हम इसकी सारी वर्किंग देखेंगे।
वर्किंग में क्या होगा जी, करंट पास होने की वजह से एन ए सी एल जो फ्यूज्ड है, चूँकि वो फ्यूज्ड है इसका मतलब उसमें सिर्फ और सिर्फ एन ए सी एल है, उसमें कोई वाटर शॉटर या कोई एच टू ओ या कोई हाइड्रोजन आइंस या ओ एच आइंस प्रेजेंट नहीं है, उसमें सिर्फ और सिर्फ N A C L present है। तो N A C L ionise हो जाएगा into N A plus and C L minus. Ionise होने के बाद अगला स्टेप क्या होता है, migration to the respective electrodes, यानी जो कैटाइंस है वो मूव करेंगे towards cathode and anions move towards anode, यानी ऑपोजिट चार्जेस जो हैं, कैटाइंस जो कि positively charged that move towards the negatively charge electrode, और जो एनाइन है वो नेगेटिवली चार्ज है, नेगेटिवली चार्ज जो है वो पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करेगा। ठीक है जी। और इसके अच्छा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो हमारे पास एनोड और कैथोड है उनको सेपरेट किया गया है ताकि उनकी प्रोडक्ट्स मिक्स ना हो। हमारा जो एनोड है उसकी प्रोडक्ट है क्लोरीन गैस यानी सी एल टू गैस, और जो हमारा कैथोड है उसकी हमारी प्रोडक्ट है सोडियम मेटल, जो कि हमें चाहिए, जो कि मैंने सबसे पहले आपको बताया था कि सोडियम मेटल बनानी है हमने इसमें। ठीक है, तो ये दोनों प्रोडक्ट्स हैं, इसको मिक्स होने से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, हम दरमियान में एनोड और कैथोड के दरमियान में एक स्टील की गॉज लगा देते हैं। ठीक है, जाली टाइप लगा देते हैं ताकि दोनों, अ, चीज़ें जो है वो मिक्स ना हो। इसको अगर मैं शो करवाऊँ डायग्राम में तो ये आपकी बुक पे लेबल हुआ हुआ है steel screen to prevent sodium and chlorine intermixing, यानी जो सी एल टू गैस बन रही है प्रोडक्ट्स में और जो सोडियम मेटल बन रही है उनकी इंटरमिक्सिंग को प्रिवेंट करने के लिए यहाँ पर एक स्टील की स्क्रीन लगी होती है। लेकिन आपकी बुक पे इसकी लेबलिंग गलत हुई हुई है, वो आप लोगों ने ठीक कर लेनी है। स्टील स्क्रीन जो है वो असल में ये जो मैंने अब लेबल की है ये है, जो मैंने आपको एरो से शो करवाई है रेड कलर के एरो से, ये आपकी स्टील स्क्रीन है जो कि प्रिवेंट कर रही है। जो उन्होंने लेबल किया हुआ है वो असल में कैथोड है आपका। ठीक है, आयरन का जो कैथोड है, जो आप अगर, अ, इसके, अ, लेफ्ट साइड पे भी देखो तो आयरन कैथोड लेबल हुआ हुआ है। ठीक है, जो आप दरवाजे टाइप समझ रहे होगे जिसे, ठीक है, तो वो आयरन कैथोड है और इस साइड पे भी वो आयरन कैथोड ही है जिसको उन्होंने स्क्रीन, अ, जो है वो लेबल किया हुआ है, जबकि स्क्रीन जो है जो मैंने लेबल किया है उसी को आपने लेबल करना है। ठीक है, ये इस तरह से इसको मज़ीद जो है वो सिंप्लीफाई कर दिया है मैंने कि साइड पे जो है वो आपको जो, जो हॉरिजॉन्टल हथौड़े नज़र आ रहे हैं वो आपके, अ, हैं आयरन कैथोड है, और जो एक वर्टिकल हथौड़ा है वो हो जाएगा, अ, एनोड। ठीक है, और जो उसके साइड पे एनोड के साइड पे जो आपको गॉज नज़र आ रही है वो स्टील की गॉज है जो प्रिवेंट करेगी the intermixing of the products of anode and cathode, यानी C L two and N A. C L two is the product of anode and N A is the product of cathode. अच्छा जी, अब सी एल नेगेटिव है, किसकी तरफ जाएगा? पॉजिटिव की तरफ, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ। ठीक है जी, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड यानी एनोड की तरफ, अ, in case of electrolytic cell. तो हमारा जो कैट आइन है, अ, सॉरी ये जो एन आइन है यहाँ पे C L minus, anion जो है वो जाएगा एनोड की तरफ और वहाँ पर जाकर एनोड पे चूँकि होती है ऑक्सीडेशन, तो सी एल नेगेटिव अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज कर देगा और क्या बना देगा, सी एल टू।
सी एल टू बन जाएगा, यानी क्लोरीन गैस बन जाएगी। अब इस गैस को हमने कलेक्ट कैसे करना है, इसको सेल से बाहर कैसे निकालना है? इसको कलेक्ट करने के लिए हम इसको कलेक्ट करते हैं over anode within an inverted cone shaped structure. अब ये इन्वर्टेड कॉन शेप्ड स्ट्रक्चर में फिर से आपको डायग्राम में लेबल करवाती हूँ कौन सा है। ये आपको ऊपर नजर आ रहा है C L two gas outlet, ठीक है। तो यहाँ से आप सी एल टू को कलेक्ट, कलेक्ट करोगे। असल में ये कलेक्ट होगी in this cone, inverted cone shaped structure, ठीक है। इस इन्वर्टेड कॉन शेप्ड स्ट्रक्चर के नीचे आपको जो नज़र आ रहा है ब्लॉक, वो ग्रेफाइट का है जो कि एनोड है। एनोड पे जाएगा सी एल नेगेटिव, वहाँ पर जाकर ऑक्सीडाइज होगा और कन्वर्ट होगा इंटू सी एल टू, और वो सी एल टू जो है वो उड़ेगी और उसको हम कलेक्ट करेंगे in this inverted cone shaped structure, ठीक है जी। नेक्स्ट है जी सोडियम, जो कि क्या है जी, कैटाइन। किसकी तरफ मूव करेगा? कैथोड की तरफ, और कैथोड पे क्या होगी? रिडक्शन, ठीक हो गया। यानी सोडियम जो है वो इलेक्ट्रॉन गेन करके सोडियम मेटल में कन्वर्ट हो जाएगा, सोडियम आयन इलेक्ट्रॉन गेन करके सोडियम मेटल में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी यहाँ पर, अ, एन ए मेटल बन मिलेगी हमें, और एन ए मेटल को हमने किस तरह से कलेक्ट करना है, क्योंकि चूंकि वो हमारी मेन प्रोडक्ट है तो वो मेटल है तो वो फ्लॉट करेगी, ठीक है, फ्लॉट करेगी और उसको हम कलेक्ट करेंगे फ्रॉम the, a, side tube. अब साइड ट्यूब देख लेते हैं फिर से, ठीक है। ये आपके पास साइड ट्यूब है जहाँ से हमने सोडियम मेटल को कलेक्ट करना है, ठीक है। I hope अब डायग्राम के सारे पार्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। एक वो ऊपर सोडियम इनलेट है, इनलेट से आप, अ, सोडियम क्लोराइड इनलेट, जिससे आपने सोडियम क्लोराइड को यानी फ्यूज्ड एन ए सी एल को आपको जो इलेक्ट्रोलाइट है उसको अंदर डालना है। मोल्टन एन ए सी एल आपको नजर आ रहा है जो कि आपका इलेक्ट्रोलाइट है। आयरन कैथोड है जो मैंने आपको पहले बता दिया, ये दो जो साइड पे दरवाजे टाइप आपको नजर आ रहे हैं ये आयरन के कैथोड हैं। और इसके अलावा जो, अ, गलत लेबल हुआ हुआ है वो मैंने पहले बता दिया कि सही लेबलिंग क्या है उसकी, वो स्टील स्क्रीन है। और जो दरमियान में, अम, ब्लॉक है वो कार्बन का एनोड है या ग्रेफाइट का एनोड है। ऊपर से क्लोरीन जो है वो गैस का आउटलेट है और साइड पे सोडियम, अ, मेटल की कलेक्शन के लिए एक साइड ट्यूब है। रिएक्शंस देख लेते हैं जी कौन कौन से हो रहे हैं। That is during the electrolysis of molten sodium chloride, molten sodium chloride या फ्यूज्ड एन ए सी एल एक ही बात है। रिएक्शन है जी हमारे पास, सबसे पहले एन ए सी एल आयनाइज होगा into N A plus and C L minus. Cation move, uh, towards cathode, anion move towards anode. Anion चला गया यानी जो सी एल नेगेटिव है वो चला गया एनोड की तरफ, और वहाँ पर जाकर क्या कर दिया उसने, इलेक्ट्रॉन्स लूज कर दिए अपने जो उसने गेन किए हुए थे। लूज करने के बाद वो कन्वर्ट हो गया इंटू सी एल टू, और सी एल टू को हम कलेक्ट कर लेंगे through the inverted cone shape structure. उसके बाद कैथोड की तरफ जाएगा कैटाइन, एन ए प्लस जाएगा कैथोड की तरफ, इलेक्ट्रॉन्स गेन हो जाएंगे यहाँ पर और बन जाएगा एन ए। ये जो एन ए है सोडियम मेटल है, इसको हम कलेक्ट कर लेंगे फ्रॉम the side tube जो कि हमारी मेन प्रोडक्ट है। और ओवरऑल अगर हम इसको लिखेंगे रिएक्शन को तो हम लिखेंगे जी two N A C L goes to C L two and two N A, तो यहाँ पर क्लोरीन गैस बन जाएगी और साथ में सोडियम मेटल, ठीक है जी।
अच्छा जी, तो ये जो सारी स्टोरी हमने पढ़ी है अभी, इसको हम शॉर्ट स्टोरी में कन्वर्ट कर देते हैं, cutting the long story into short. सबसे पहले क्या होगा जी, करंट पास होगा, चूँकि electrolytic cell है डाउन सेल, तो बैटरी कनेक्ट करेंगे हम एनोड और कैथोड के साथ, एनोड को पॉजिटिव पोटेंशियल प्रोवाइड करेंगे, कैथोड को नेगेटिव पोटेंशियल प्रोवाइड करेंगे। और उसके बाद सेकंड स्टेप में क्या होगा कि जो इलेक्ट्रोलाइट है वो आयोनाइज हो जाएगा, N A C L ionizes into N A plus and C L minus. N A plus is cation, move towards cathode, C L minus is anion, move towards anode. ठीक है जी, तो सी एल माइनस एनोड पे जाएगा, एनोड पे ऑक्सीडेशन होनी है, इलेक्ट्रॉन्स लूज करके सी एल टू बना देगा, जो कि हमारा थर्ड स्टेप यहाँ पर मैंने बताया हुआ है। और ला-, लास्ट में क्या होगा कि एन ए प्लस जो है, लास्ट में नहीं, ऑफ कोर्स साइमल्टेनियसली, मैंने स्टेप्स में इसलिए बताया था कि आप लोगों को, अ, कॉन्सेप्ट बनाना ईजी हो जाए। अ, सोडियम जो है वो माइग्रेट करेगा कैथोड की तरफ, क्योंकि ये क्या है, कैटाइन है, पॉजिटिवली चार्ज है, नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करेगा, कैथोड नेगेटिव है यहाँ पे, electrolytic cell की बात कर रहे हैं। सो एन ए जो है वो रिड्यूस हो जाएगा इनटू सोडियम मेटल, और इस सोडियम मेटल को हम कलेक्ट कर लेंगे। अच्छा, ये मैं कलेक्शन का बार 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 रिपीट कर रही हूँ इसलिए क्योंकि ये शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता होता है अलग से, how C L two gas is collected और how sodium metal is collected in down cell. ठीक है, और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, अ, ये है कि एक ये भी एम सी क्यू आ जाता होता है कि, अ, सी एल टू गैस कहाँ पर बन रही है, एनोड पे बन रही है, या, अ, डाउन सेल में एनोड की प्रोडक्ट क्या है, सी एल टू गैस। इसी तरह से डाउन सेल में कैथोड की प्रोडक्ट क्या है, दैट इज़, अ, सोडियम मेटल। ठीक है, इसी तरह से सोडियम मेटल डाउन सेल में कहाँ पे बन रही है, कैथोड पे बन रही है। ठीक है, तो अगर आपने सारी चीज़ों को अच्छे से, अ, देखा हुआ है तो आपको क्लियर होगा सब कुछ आपके माइंड में। तो आप लोगों ने लर्न करना है comparison of electrolytic and galvanic cell, जो मैंने आपको रीज़न बताई है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज की, उससे आपने अपना कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर करना है। ठीक है, और मतलब उसे याद नहीं करना, उस रीज़न को सिर्फ और सिर्फ, बाकी तो सारा आप करेंगे ही, क्योंकि उस रीज़न का जो प्रॉपर आपको सेंटेंस में सारी चीज़ों के साथ मैं आपको लिखवा दूंगी बाद में या आप लोगों के नोट्स में। ठीक है, और उसके बाद आ जाएगा जी down cell with diagram. Diagram मुश्किल नहीं है, इस तरह से मैंने आपको उसका हर एक पार्ट अलग अलग बता दिया, मुश्किल होनी भी नहीं चाहिए। ठीक है जी, थैंक यू।